आज के समय में परिस्थिति ये बन गई है कि ओबीसी के बगैर कोई सरकार बनाने में समर्थ नहीं है, चाहे कोई भी किसी वोट बैंक की बात करता हो। नवासी में मंडल कमीशन लागू हुआ, मंडल कमीशन उससे पहले बन गया था। नवासी में उस समय ना BJP की सरकार थी और ना उस समय Congress की सरकार थी। किसी परिस्थितिवश जो उस समय के प्रधानमंत्री रहे उन्होंने इसको लागू किया और उसके आज रिजल्ट आ रहे हैं। आज के समय में ओबीसी वर्ग के हर जाति या हर समाज के लोग ये इतने जागरूक हो गए, वो अपने हक के लिए, अपने हकूकों के बारे में समझने लगे हैं। तो जो भी पॉलिटिकल वर्ग है उसे उसकी यह आज कोई भी आदमी, कोई भी पॉलिटिकल दल ये सोच भी नहीं सकता कि ओबीसी समाज के बगैर वो सत्ता में आ जाएंगे या राजनीति में सक्सेस पा लेंगे। तो ये आज सब दलों की मजबूरी है। रीज़न वही है जो अभी आ, सर ने कहा कि संख्या संख्या की बात इतनी ज़्यादा है कि उनके बगैर कोई भी सरकार बनेगी नहीं, कोई भी सत्ता में आएगा नहीं।